Hi guys, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ chicken pizza ki recipe. ये Thin Crust Chicken Pizza है। इससे पहले मैंने पनीर pizza ki recipe आप लोगों के साथ शेयर किया है।
ये Thin Crust Pizza है, इसमें मैंने ईस्ट नहीं यूज़ किया है। नॉर्मल सा ही जैसे पराठा तैयार किया जाता है वैसे ही मैंने मैदा गूंद लिया है, क्योंकि इसका क्रस्ट बहुत ही थिन होता है। इस pizza में मैंने चिकन यूज़ किया है, उसे मैंने अलग से बनाया है। वो recipe मैं अलग से शेयर करूँगी आप लोगों के साथ एक अलग वीडियो में। वीडियो को पूरा एंड तक देखना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं recipe. तो मैंने यहाँ डो आगे से तैयार कर लिया था। देखिए बहुत ही सॉफ्ट है, जैसे हम लोग पराठा बनाते हैं वैसे ही मैंने बनाया है। बस तेल, दही, नमक ये सब डालकर मैंने नॉर्मल सा ही डो बना लिया है। मैंने यहाँ एक pizza ट्रे ले लिया है, उसमें मैं ऑयल ग्रीस कर रही हूँ और अच्छी तरीके से डो को हाथों की मदद से फैला लूँगी। बहुत ही पतला हमें फैलाना है क्योंकि ये Thin Crust है। देखिए मैंने अच्छी तरीके से फैला लिया है और इसके साइड्स को मैं ऐसे फोल्ड कर लूँगी। इसमें ईस्ट नहीं यूज़ किया है तो इसीलिए ये फूलेगा भी नहीं। तो हम इसमें फोर्क से छेद नहीं करेंगे। उसके बाद मैं इसमें pizza सॉस ऐड कर रही हूँ और इसे अच्छे तरीके से फैला लूँगी। उसके ऊपर मैं चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ और ऑरिगेनो डाल रही हूँ।
उसके बाद।
मैं इसमें चीज़ ऐड कर रही हूँ। चीज़ यहाँ बहुत सारा यूज़ होता है। उसके बाद मैंने जो चिकन तैयार किया था वो एक एक करके मैं इसमें सजा लूँगी और उसके बाद ही मैं इसमें वेजिटेबल ऐड करूँगी। मैंने यहाँ कैप्सिकम, अनियन, टमाटो लिया है। आप कोई भी टॉपिंग ले सकते हैं, ऑरिगेनो, स्वीट कॉर्न कुछ भी ले सकते हैं। आप अपने मनपसंद से कोई भी इसमें टॉपिंग्स ऐड कर सकते हैं, क्योंकि ये chicken pizza है तो इसमें चिकन मेन है। चिकन के साथ आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद ऊपर से फिर से मैं ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स डाल दूँगी। तो देखिए ये तैयार हो गया है। मैंने अवन को पहले से ही प्रीहीट कर लिया है। उसके बाद मैं इसे 180 डिग्री में 5 मिनट के लिए बेक करूँगी। उसके बाद 5 मिनट बेक हो जाएगा तो 2 मिनट के लिए ग्रिल कर लूँगी। तैयार हो गया है chicken pizza. तो ये recipe कैसे लगी आप लोगों को प्लीज़ मुझे कमेंट कर कर बताना। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि इसी तरीके की यूज़फुल रेसिपीज़ आप लोगों के साथ मैं शेयर करती हूँ। मैंने इससे पहले माइक्रोवेव सीरीज़ में बहुत सारी रेसिपीज़ आप लोगों के साथ शेयर किया है, तो आप लोग उसे भी देख सकते हैं। मैं ऊपर I card में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी। और इसके बाद मैं और भी माइक्रोवेव वाली रेसिपीज़ आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। चिकन मैंने कैसे बनाया है इसके अलग से मैंने वीडियो बनाया है, उसकी recipe भी मैं शेयर करूँगी। इसके बाद ही उसकी recipe आएगी, उसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप लोग चेक कर लेना।